साइन्टिस्स ने जब ब्रेन्स को अब्जर्व किया और जब ब्रेन्स को अब्जर्व किया देखा कि एक मर्द चाहे अमेरिकन हो चाहे इंडियन हो चाहे अफ्रिकन हो चाहे यूरोपियन हो सबका ब्रेन सेम ही दिखता है लेकिन जब मर्दों का ब्रेन किसी मर्द के ब्रेन को लेकर इसी ऑरत के ब्रेन से compare किया जाए और उन्होंने experiments किया, अगर slice देखी जाए दोनों की, तो दोनों का ब्रेन different है. मर्दों का ब्रेन अलग है, और ओरतों का ब्रेन अलग है. जैसे कहावत है न, men are from Mars and women are from यह जो कहावत है, fact यह है कि दोनों का दिमाग अलग होता है, अलग होने में, size के अतबार से तो मर्दों का brain बड़ा होता ही है, यह एक बात हुई, लेकिन उसकी capacity के अतबार से, उसके अंदर जो structure उपर वाले ने बनाया है, उस अतबार से भी दोनों brains different है, जैसे grey matter कहा जाता ह ग्रे matter, white matter, men and women, तो आपको इसकी कई सारी scientific reports मिल जाएगी, जिसके अंदर आप देखेंगे कि मर्दों के पास जो grey matter है, brain का जिसे आम जबान में grey matter कहा आता है, और ओरतों से 6.5 times जादा है, और white matter जो connectivity के लिए required, brain के अलग-अलग parts जो connect होते हैं, connectivity के लिए जो required है, वो औरत ही थी के hardwired, जो औरतों का दिमाद, दोनों sides बहुत ही strongly well connected है, जो left hemisphere, right hemisphere है, दोनों के दोनों sides है brain की, वो पुरी तरह से well connected है, well interconnected, मर्दों का ऐसा होता है, एक hemisphere के अंदर-अंदर जो connection अचा है, लेकिर intra hemisphere connection इतना अचा नहीं है, अब हम देखते हैं, जैसे मिसाल के तौर पर speech की बात है, तो मर्द जो बात कर रहे हैं, तो left side of the brain से बात कर रहे हैं, और वो left side पर अगर किसी को stroke लग जाए, stroke आ जाए, तो उसकी speech चली जाएगी, लेकिन वही same stroke अगर किसी औरत को आ जाए, और उसका brain का एक side effect हुआ है, दुसा side नहीं effect हुआ है, वो फिर भी बात करती मतलब यह एक चीज है, जो उपरवाले ने इस तरह से बनाया है, क्योंकि उनका brain well connected है, जजबात और emotions से वो बहुत ही well connected रहती है, और यह भी एक बहुत जरूरी चीज है, अगर यह चीज नहीं होती, तो औरतों के लिए बच्चों के जजबात को समझना इतना असान नहीं ह वो बच्चों के जजबात को समझ पाती है, अगर मान लीजिए औरतों का भी brain मर्दों की तरह ही होता, तो आप देखें कि वो बच्चा जो जजबात होता है, बच्चे के जजबात को समझना, feelings को समझना, उसके लिए care करना, उसके लिए दिल में emotions होना, यह एक मात जैसे सम जबात नहीं होते, जैसे लोग बोलता है न कई बार, अरे ओरते ऐसी क्यूं होती है, ऐसी क्यूं होती वो कहते हैं, अरे अगर ऐसी नहीं होती वो तो बच्चों के जजबात को समझना, अगर एतना possible नहीं होता, तो जड़ा imagine करिये, कि बाप कितना समझ पाता है, बच्चा रो रहा है, रो रहा है, रो रहा है, माँ जैसे फील करके उसको संभालेगी, ऐसे बाप तो नहीं संभाल पाता है, तो वो जजबात की भी अपनी इंपोर्टन्स है, तो हम यह देखते हैं, कि कई अबिल्टीज मिसाल के तौर पर, देखा गया कि एक आठ साल का बच्चा on an average boy वो एक 12 साल की लड़की के लेवल का मैट्स कर लेता है, यह रिपोर्ट से हमें मिलता है, और लड़कीया नॉमली लड़कों से 5-6 यह आगे होती है, लैंगुज स्किल्स में, लैंगुज स्किल्स में और फाइंड मोटर स्किल्स, जैसे के हैंड़रिटिंग, तो इसके अं होती है, लड़कीया जादा हार्ड वर्किंग होती है, तो end result स्कूलों के result झेहें, तो लड़कीया जादा better score करती है लड़कों से, अफ्कॉर करने में उनके लेंगुज स्किल्स भी आ रहे हैं, लेकिन बाकी जो areas कमजोर है, अगर वो अपने दिल पर ले ले और हार्ड वर करें तो वहां आगे जरूर बढ़ सकती हैं लेकिन यहां बात हो रही है कि कौन सी ability दी गई है कौन सी ability उपावाले ने इनसानों को दिया है तो यह अलग-अलग तरह की abilities है brains अलग-अलग है